आज हम बनाएंगे वेजिटेबल सूप जिसमें हम डालेंगे मटर मश्रूम और हरी गोवी और ये कैपसिकम सिम्लम मिर्च और ये है श्ट्रिंग ओनियन और ये हमारा प्याज ये है ये दनिय के डंडल आज हम डाल दीये वोड़ा सब पोई तक हम डाल दीये अफित आज हम डाल दीये आज ही है हुआ हम डाले जीरा, और ओंडलों जीरा, और आज हम डालेंगे हैं जीरा अबने पाव में एक प्रॉकल से इक दाला से जड़ा के अधकी नमक दालनें ये तोड़ास नमक दालनें है कि अधिया हमें सब्जी अपनी पहले हम अध्रब डाउल दे अधिया हम इसमें फुरा सा लस्न दाले रहे हैं जो हमारे से छूड़ लिया था इसमें हमें डाली है लस्न, हम हम इसमें हरी को भी डाले हैं जुपाई दो अधैी हम अधिया हमना दोल जूँट्स इस के ट्की कम डalten होटेम दूंग भी अधियां स्टैम न हम श्यूम बच बार मारे प hail श्यूम अधिया हुआ आप नंवी आपक हो डिया है इसको फैल रहे है इसको प्राइए कर रहे है अप्रसाशा नमट डालेंगे इसको आपक हो नापक हो अपक है अब हम इसमें डालेंगे पानिश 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 प्रदाद ही रखेंगे ताकि यह गर्ण की तो इसमें हम पहले हाई हीक पे गरम करेंगे इसके बाद जब यह जाएगा एक वाला जाएगा प्रम इसको अब यह हो गया हमारा ज्यादा इसमें वाल नहीं लाएंगे तो इसमें छाग नहीं आना चाहिए बड़ जब छाग दिखाई दे इसको हलका करते हुआ है इसको गाड़ा करने के लिए यह तो कॉन फ्लैक में लाएंगे या फिर तो मार्किट वाला जूस रूपाता है उसको मिला सकते हैं इसको पानी में घूल लेंगे और इसको पानी डाल लेंगे और इसको बच्चे से भूल लेंगे इसको इसको इमाटनी रहनी चाहिए हमारा सूप बन गया है लगवग में हम चेक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब अब हम इसमें कॉन फ्लैक डालेंगे अलकिल के अगर कम रहेगा तो और डालेंगे और ने इतने में तो अब साही हुआ है अब हम इसमें डालेंगे को रिंडर के निकाल रखी है अब लाश्ट हम इसमें को रिंडर लीव के तुपले डालेंगे अब हम इसको फाइनल इसमें डालेंगे थोड़ा सा लेमन जूस तो आपके अनुसार आपको अगर पसंद नहीं है तो आप इसको अवाइट में कर सकते हैं कि अब तेश्टी बनाया है यह सूप बहुती थिक ज्यादा थिक भी नहीं है ज्यादा बतला भी नहीं है तो बहुती टेश्टी है इसमें लेमन जूस मिलाने से और भी टेश्ट आ गया है धन्यवाद आपको यह वीडियो देखने के लिए बने रही है हमारे चैनल केजी अंडिया फूट के साथ हम आपके लिए लाएंगे नहीं रेसिपीज जो आप घर में आसानी से बना सकें धन्यवाद झाल